नमस्कार दोस्तों, अभी इस video में हम स्टेप बाय स्टेप divide करना सीखेंगे। तो यहाँ पर आपका आठ में बारह का divide kaise kare, यह आपको बच्चों ऐसे एक भिन्न के रूप में दिया हुआ भी मिल सकता है। किसका divide करना है? बारह का। देखिए बच्चों, बारह का divide हम कब कर पाएंगे? जब दी गई संख्या बारह से बड़ी हो। यदि आप बेसिक से सीखने की कोशिश करते हैं तो divide आपके लिए आसान हो जाता है। क्या ये बारह से बड़ी है? नहीं है। तो हम पहला काम क्या करेंगे, यहाँ पर पॉइंट लेंगे और इसके साथ एक ज़ीरो लिख देंगे। कितना आ गया? अस्सी। अब ये आप देख सकते हैं बारह से बड़ी है। अब हम बारह को देखिए पहाड़ याद नहीं है तो क्या करेंगे, एक से लेकर नौ तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि आपका अस्सी से बढ़ाना है। ओके, इससे बढ़ाना हो तो देखिए मैं बारह को गुणा करता हूँ छः से, और यहाँ पे आपका चला गया एक कैरी, कितना आ गया? सेवेंटी टू आ गया। कितनी बार गया? छः से गुना किया तो भाग गया छः बार। कितना आ रहा है आपका? बहत्तर आ रहा है। फिर हमें इसको घटाना होता है, अस्सी माइनस बहत्तर कितना आ गया? आठ। क्योंकि पॉइंट लगा रखा इसके साथ जीरो आ जाएगा। फिर अस्सी बन रहा है तो फिर कितनी बार जाएगा? छः बार जाएगा। फिर आ जाएगा आपका बहत्तर, फिर आठ आ गया। पॉइंट लगा रखा तो हमारे पास क्या स्ट्रेंथ है कि हम क्या करेंगे, हर बार घटाते जो संख्या आएगी उसके साथ जीरो लिखते जाना। फिर गया छः बार, फिर बहत्तर, फिर आठ। ये आपका ऐसे आप आगे चलता रहेगा। ये आपका क्या बन गया, भागफल कितना है? ज़ीरो पॉइंट सिक्स सिक्स। और अप्रोक्सीमेट हम इसको कितना लिख लिख सकते हैं? Zero point six seven. ये मैंने कैसे लिखा देखिए, बिल्कुल सिंपल है। मैं यहाँ से छोड़ रहा हूँ और ये यदि आपका क्या है पाँच या पाँच से बड़ा है, ये देखिए पाँच से बड़ा है तो आपका क्या होगा, आगे में एक जुड़ जाएगा। तो बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि यहाँ पर सर हम जब divide करते हैं तो हमारा छः आ रहा है, लेकिन answer शीट में सात लिखा हुआ है, तो वो कैसे लिखा है? तो वो कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है, ठीक है, ये ध्यान रखें। सोचिए यदि पाँच से कम होता तो कोई चेंज नहीं करना पड़ता, जैसे यहाँ चार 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 होता तो वो चार चार ही रहता। ओके।